नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का हर खबर हर्याना में मैं आपके साथ असमिता दुबे और वक्त हो चला है कालका से समालका का खबरों की शिरुवारत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ करेंगे अंबाला से बड़ी खबर आ रही है बता दे आपके लिए 40 करोर मंजूर किये गये हैं अनिल विजने असा बयान दिया है सिविल एवियेशन मंत्राले के हिसाब से आपको बता दे कि लिए बड़ी जानकारी अंबाला से दे रहे हैं आपको जहां पर अंबाला में डॉमस्टि करें करें कि लिए 40 करोर मंजूर किये गया है सिविल एवियेशन मंत्राले ने यह राशी मंजूर की है डॉमस्टिक एयरपोर्ट के लिए नया टर्मिनल बनेगा अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन आपको बता दे इस पर ग्री मंत्री अनिलविज ने बयान दिया है जहां 40 करोर रुपे एयोपोर्ट के लिए मंजूर किये गए हैं और सिबिल एवियेशन मंत्रवाले ने इसकी मंजूरी राशी भी दी है और इसी ख़वर पर जादो जानकारी के लिए मारे साथ अंबाला से रवी चंदेल जूट चुके हैं रवी चंदेल जिस तरह से अब ग्री मंत्री ने बड़ी घोश्रा की है बड़ा बयान दिया है क्या कुछ कहेंगे इस पर जी बिलकुल ये काफी लंबे समय से ग्रेमंत्री अनेलिज द्वरा प्रियास किये जा रहे थे कि ट्रमेस्टिक एरपोर्ट की जो है वो उसको शुरू किया जाए उसको बनाया जाए लेकिन वो काफी लंबे समय से सीरे नहीं चार पारा था इसको लेकर लिए लाज़ातार जो है वो बैटकू का दौर जो है वो सेन्ट्रलua का चार विवाद irony पे लेकिन आज एविएशन मंत्रा एक तुरलिज को किया अज़िया मुन भी उन पुर्टी जमेंस्क ऐर्पोर्ट बन से तयार दिया होगा। इस स्रीकृती मिली है बिल्कुल क्या-क्या सुविधा लोगों को मिलेगी इसके बाद अब जब नया एयरपोर्ट के लिए जो मनजूरी मिल चुकी है इसके क्या-क्या लोगों को सुविधा मिलेगी जो भी आधुनिक जो सुविधाएं होती है वो सारी की आधुनिक सुविधाएं जो है वहाँ पर उबलत करवाए जाएंगी इसके जाँवाँ चो पहली दो फ्लाइट थैंサथ य आधुनिक सुविधाएंग जिन्वम फ्लाइट से शुरू की जाएंगी बढ़ते आगे जा मुख्य मंत्री मनोहरलाल के प्रधान सचेव वी उमाशंकर और सर्व कर्मचारी संग के नेताओं के बीच चली लगभग तीन घंटे लंबी बैठा का बेनतीज रही और इन तमाम मुद्दों पर हमारे संबादातर अवी चंदेल ने सर्व कर्मचारी संग के प्रदेशाद ध्याक्षि सुभास लांबा से बाच्वीत की है आए आपको सुनवाते हैं सर्व कर्मचारी संग के नेताओं की आज मुख्य मंत्री मनोहरलाल खटर के प्रधान सचेव वी उमाशंकर के साथ लगभग तीन घंटे बैठक हुई और अब बैठक खतम होने के बाद सर्व कर्मचारी संग के नेता यहाँ पर मौझूद है इनसे जानेगे कि आखिर कर तीन घंटे की बैठक के दौरान किन बातों को लेकर जो है वो चर्चा हुई सबसे पहले तो सर यह बताएं कि किस तरीके से जो बैठक हुई बैठक किन्दर क्या कुछ बातों को जो है वो चर्चा की गए जो सरकार के साथ सरक्मचार शिंग अरहना की मिटिंग हुई है इसमें निष्चित तोर से हमने करमचारियों के पक्स को मजबूती से रखा है और इसमें जो सबसे पहले हमारी मांघ ती जो क्रमचारी चटनेगर रखे जिसमें PTI भी हैं ट्राइंग टीचर भीयं राइंग टीचर भीयंग तो आपने पर बोजल उनको दी है लेकिन अभी अंतिम निनने उस पर कुछ गवा नहीं है दूसरा जो कच्छे करमचारी है हमने कहा कि अभी इमाचल की सरकार ने पंजाब की सरकार ने पोलिशिया बनाई है तो अर्याणा सरकार भी पोलिशी बनाए क्योंकि यहां सरकार ऐसी पोलिशी नहीं बनाई है पहली सरकार वं पोलिशी रेगुलर करने की बनती रही है लेगन इस सरकार नहीं बनाई है और जब तक समान काम समान वेतन बीच में से ठेकदार को टाओ बराबर वेतन दो और जोब स्कुरिटी दो अब यह एक इत लगाया जा रहे है कि कोशल वि तो हम यह करें जो जहां लग रहा है उसी में लगे और वहीं वह पेरोल पाए और उनकी सिमाव को रेगुलर कर जाए तो बड़ाबर कर दिया तो आप क्यों नहीं करते हो यहां से तो वह ने परफोजल रखी है तीसरा उनका बंद कर दिया जो रिटायर हमारे एंपेस का करम चाहिए उसका मेडिकल बंद कर दिया रिम्परिस्मेंट बंद कर दिया यह बात भी हमने सरकार के सामय रख तो इस पर भी हम अभी डिसीजन वो कुछ नहीं कर रहे हैं एक्सरेश्या पॉलिसी में जो अमेंडमेंट संसोधन करने की हम मांग करें सर्त लगा रखे हैं पांच साल तक अगर कोई नोगरी माज लगा है और पांच साल के अंदर मरेगा नोगरी नहीं मिलेगी बावन के बाद में मरेगा तो नोगरी नहीं मरेगी जैसे पूछ के और पांच से बाद में मरना है ब्यारी से पावन इसे पहले मरना है यह सरते उताओ जो सरते आपने लगा राकिए सरते अटाओ और नोगरी दिने की बात हम उस पर करें पदखाली पड़े हैं हमने कहा कि बेरोजगारों को रोजगार दो लगबक सात लाग पद खाली तो इस पर रोक लगाने की बात हमने की है वह शुक्रिया तो यह थे हमारे साथ सर्वकरमचारी संग के प्रदेशा ध्यक्षुभाज व्लांबा जिन्होंने साफ लबजों में कहा कि आज की बैठक में कॉंक्रीट डिसीजन पे नतीजा नहीं आया है उन्होंने साफ लबजों में कहा कि ये बैठक जो रही है ये बैठक बे नतीजा रही है जिसके मत्य नजर आगामी वर्ष यानि फर्बरी के अंदर जो है वो सर्वकरमचारी संग समुशे प्रदेश के अंदर हरताल करने जा रहा है चंडीगर से हर खबर हरियाना के लिए रवी चंदेल के साथ केमरमैन के साथ का लिए बैठक रहे है जिसमें उन्होंने कहा है कि बीजेपी जेजेपी इपर निशाना भी साधा है और उन्हेंने कहा कि सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है अब आफे चोटाला ने बीजय पी और जेजय पी पर निशाना सादा है उन्होंने बीजय पी जेज़ पी गडवंधन को किसान विरोधी बताया है सरकार हाथ पर हाथ धरे बैटी हुई है उनका कहना है और इसी के साथ ही जो किसान है वो दर-दर खात के लिए भटक रहे हैं ऐसा अभे चटाला का बयान सामने आया है वर जानकारी आपको दे रहे है बढ़ते आगे जहां यमुना नगर में किसान को पिछले कई दिनों से खात नहीं मिल रहा है और इसके चलते कई किसान संगठनों के बैनर तले किसानों ने सचीवाले के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया है खात की कमी से परिशान भारी संग्या में किसान जब जिला सचीवाले में दाखिल होने लगे तो फुलिस ने उनra गेट पर ही रोग दिया बार बार आशवासर मिलता है लेकिन खाद नहीं मिल रहा है ऐसे में सवाल यही है कि आखिर कार डिये पे खाद की किलत से किसानों को कैसे निजात मिलेगी तो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां किसानों द्वारा लगतार प्रदर्शन किया जा रहा है क्योंकि उन्हें खाद नहीं मिल पा रहा है और एक तरफ खाद की किलत से किसान प्रदर्शन कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ क्रिशी मंत्री जेपी दलाल ने किसानों से अफील की है कि परियापत मात्रा में खाद की खरीद करें दिसंबर और जनवरी की खाद उतनी ही ले जोतने की अवशकता हूँ साथ ही उन्होंने काए कि किसानों को घबरानी की जरूरत नहीं है सरकार किसानों के साथ खड़ी है सरकार ने किसानों के हित में काम किया है और साथ ही उन्होंने आगे कहा कि आने वाले हफते में 80,000 टर्न यूरिया आज रहेगी इसके अलावा जिपी दलाल ने कहा है कि हमारी सरकार की इक्षा है जो भी किसनानों पर केस दर्ज है उन्हें जल्द वापस ले लेकिन इसकी एक प्रक्रिया होती है अगर केस कोट में हैं तो कोट से सहमती लेनी पड़ेगी हर्याना सरकार ने सभी जला अध्यक्षों को आदेश दे दिया है कि वो जल्द से जल्द किसनानों पर हुए केसों की लिस्ट बनाकर सरकार को सौप दे यूरिया की खपत है जो यूरिया की खपत हुई थी हमारे या पांच लाख चेतर जार में टेक्टन की हुई थी और कल तक हमने 6,11,000 में टेक्टन यूरिया दुकानों पर उपलब्द करा रखी है जिसमें से लगबग 5,56,000 में टेक्टन यूरिया बिकी है और आने वाले अफते के अंदर हमारे पास लगबग 80,90,000 में टेक्टन यूरिया हो रा जाएगी हमारी जो भी जरूरते हैं यूरिया की वो भार सरकार हमें दे रही है बढ़ते आगी जहां परिवहन मंत्री मूलचन चर्मा ने बयान देते हुए का है कि किसनानों के घर वापिस होने के बाद जाद से जादा इंटर स्टेट बसे चुलाई जाएगी वहीं मूलचन चर्मा ने HPSC भरती परजी वाड़े मामले पर बयान देते हुए कहा है कि वेपक्ष अपनी बात रख सकता है उनको हक भी है लेकिन उतनी सच्चाई है नहीं जितना बड़ा चढ़ा कर बोला जा रहा है साथी मंतरी मंडल विसार को कहा है कि ये मुख्य मंतरी का अधिकार शेत्र है और वो जब जाहे जिससे हटा सकते हैं पर सचाई कुछ सचाई है नहीं जितना तत्व में जिसकी बात रहा है वो तत्र के जाने जा है उनसे चाहे जानी जाती है गीता का उपदेश सारी दुनिया को जीना सिखाता है परिवार में ग्रस्त में मित्र में ग्यान का संदेश गीता देती है ग्यान का परचार परसार है सब्याई है और ग्रुवार में ग्रस्त में भाई में मित्र में ग्यान का संदेश गीता देश गीता है करक्षेत में चल रहा है अंतराश्ट्य गीता महत्सा में राजिपाय बंडारू दतत्रे किंट्री संस्कृती एवंपरेटन मंत्री विकिशन रेडी गीता मनीशी स्वामी ज्यान चन्ने वैश्विक गीता पार्क कशुभारम किया है और इस दौरान कुरिक्षेत्र ब्रह्म सरोगर पर 15155 स्कूली शात्रों ने गीता श्लोकों का उच्छारन किय है इस मौके पर महतसब में अनूठा रेकॉर्ड बना जो प्रदेश भर के 25 स्कूलों के 55,000 शात्र आनलाइन जुड़े खबर अंबाला से है जहां तीन दिवसिये गीता जैंती महतसब का समापन हो गया है और जहां इस मौके पर अंबाला की कमिशनर रेनो फूलिया ने मुख्य अथिती के रूप में शिरकत की उन्होंने मंच से लोगों को संबोधित करते हुए गीता के बारे में जौनकारी द गीता का तो नाम भी बहुत बड़ा है और जो हमारी सरकार ने इसको अंतर राष्टे सुरूप दिया है उसके लिए सब लोग उनके आखिए लिए हैं कि उन्होंने इतना बड़ा इसको पहले जो गीता जेंती होती थी वहाली कृकषेतर में मनाई जाती दी लेकिन अब उन्होंने हर जिले में गीता जन्ती बनानी शुरू किये लेकिन उससे पहले जैसे 48 कोस का जो एरिया है जहां कुलक्षेतर का यूद वा था उसमें ही गीता जन्ती का गीता जन्ती कहते थे लेकिन अब उन्हें ने गीता महुतसव इसका नाम कर दिया तो इसलिए हर जिले में जो इसको गीता जा महुतसव को जो मनाने की परंपरा सरकार ने शुरू किये बहुत ही अच्छी है बड़ते हैं आगे जहां यमना नगर में नंबरदारों ने जिला सची वाले पर प्रदर्शन किया है और सरकार से नंबरदारों की नियुक्ती पर प्रतिबंद लगाने वाले आदेश को वापस लेने की मांगी है नंबरदार एस्सेशन की प्रदेश प्रवक्ताई शेफ कुमार का कहना ही कि सरकार ने नंबरदारों की नई नियुक्ती पर प्रतिबंद लगाया है और इसके लिए पूर इपनादेश के तहसीलों में पत्र भिजवाए जो की सही नहीं है अगर जल्द ही सरकार ने इन पत्रों को वापस नहीं लिया तो सरकार के खिलाब आम बोलन पेज किया जाए करने लिए पर नबरदार के समाज को पचाने के लिए लड़ाई लड़ रहे है ना कि अपने अस्तिताव की समाज का समर्पित कारिया करता और इंसान है जो समाज को जोड़ के रखता है आपस में मिलवर्तन रखता है और इस सरकार ने सरबरा नमबरदार पर तो रोक पहले लगाई थी लेकिन नमबरदार नहीं की नई नुक्ती पर भी रोक लगा दी जो समाज के साथ बड़ा विश्वास घात है पता नहीं कौन ही सरकार को ऐसी ऐसी गलत शिक्षा देता है और अभी तो नमबरदारों ने सिर्फ अंगडाई ली है सिर्फ संकेतिक तोर पर यह जगाया है कि आप बहुत जल्दी देश-ग्यारा का पत्र है बहुत जल्दी उसको वापस ले लो नहीं तो भैक किसान अंदोलन स तो दो चार होना पड़े है लेकिन जब नमबरदारों के अंदोलन का फेज कर रहे हैं तो सरकार टिक नहीं पाएगी कहीं भी अंबाला सीटी सिविल अस्पिताल चौक पर नगर निगम की बड़ी कारवाई देखने को मिली है जहां अवैद अतिकरमन हटवाने को लेकर नगर निगम कमिशनर ने आदेश दिये हैं अम्बालक शहर को साफ और स्वच बनाने को लेकर नगर निगम की टीम पुराने सिविल अस्पताल के सामने जगाधरी गेट के तक पहुची और बता दे आपको जहां पर अवैद रेडियो को हटवाया और उनको समाप सामने जब्द कर लिया गया बता दे जो समान ले जाना पर काफी वेडिया लगी हुए इसके करना आवा जवन में काफी वितका रही है तो इसकी लिए नगर्णिक में आएक बड़ी कारवेगी करते हैं वेखारी की वानों को मांद जब्द किया है और जो यहां के समान लेके जावजा से उनको जब्द की अपनी जब्द की अपनी आटा दे ताकि लोगों को आवजा उनमें की पूज़ेक्स कोज़ करता है और अब ख़बर करणाल से है जहां नशे में धुद सब इंस्पेक्टर की गाड़ी से दो एक्सिडेंट होने का मामला सामने आया है दरसल पीडित गाड़ी चालक ने बताया है कि वो पास्ताडा टोल पर टैक्स पे करने के लिए खड़े थे तब ही पीछे से आई गाड़ी ने टक्कर मार दी और गाड़ी चालक गाड़ी लेकर वहां से परार हो गया जिसके बाद डायल 112 और मदुबन थाना पुलिस मौके पर पहुची और आरोपी को मेडिकल के लिए ले जाये गया पतारे कि वही जो पुलिस ने टक्कर मारने वाली गाड़ी की तलाश में की तो मदुबन फुल क्रॉस करने के बाद उन्हें डिवाइडर पर एक बाइक सवार सड़क पर मिला जिसने बताया कि एक चालक उसे टक्कर मार कर फरार हो गया है जिसके बाद थोड़ी दूर पर एकसिडेंट करने वाली गाड़ी खड़ी मिली है जिससे कबजे में ले लिया गया फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जाज में जुट चुकी है आप खबर करनाल से आपको बतादे कि सडख के बीच खड़ी ट्राक्टर ट्रॉली में कैंटर ने टेकर मारती है और हादसे में ट्राक्तर ट्राक्तर ट्रॉली को पीचे से हटा कर मारती है पतादे की केंटर चालक सोनीपत कर रहने वाला बताया जा रहा था जो कि पूलिस ने बताया है कि सड़क हाथ से की सूशना मिली थी, वही मौके पर केंटर ने देशी सराब भरी मिली है और अभी तक एक के मरने की सूशना मिली है, तो गंभीर खायल भी बताय जा रहे हैं, शिराब किसकी है, कहां से कहा जा रही है, इसकी जाश पर अभी पता किया जाएगा, वहीं शिकायत के आधार पर आगी की कारवाई आमल में लाई जाएगी. तो जो इंजड हैं, उसकी जाश पर आगी कितने लोगों की मोट हुई हैं, कितने घायल हुई हैं? बैंक के अंदर का पूरा सामान जल कर राख हो गया है, पंजाब नेशनल बैंक की मैनेजर मादी का कहना है कि बैंक के अंदर का पर नीचर का सामान पूरी तरह से जल कर राख हो चुका है, लेकिन बैंक के डॉक्यमेंट सब ठीक हैं, फिलहाल आग लगने के कारणों की तो उसके बाद जो नुक्सान हुआ है फरनीचर पिक्सर सेशी सब मेल्टीड है तो एक्षिली बुलाया हुआ ही लेक्रिशन और सबको सब लोग ना जाहरा लेने की क्या हुआ है आपके कैश हो गया कुछ जो से जुरूरी डॉक्मेंट होते हैं अमबालच जाबनी के डेलवे रोड के पास एक कपड़ी की दुकान में भीशर आग लग गई है जिससे लोगों में अफरत अफ्री मच गई है बता दे कि आग लगने से दुकान में रखे जूते कंबल सहीत लाखो रुपे का सामान जलकर राख हो गया है सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेट मौके पर पहुंची और फायर ब्रिगेट की दो गाड़ियां आग बुझाने में जोटी हैं वहीं आग लगने का कारण फिलहाल शॉट सब्कित बताया जा रहा है और कैंट सदर्थाना SHO नरेश भी मौके पर पहुंचे हैं और इनका कहना है कि खैरियत रही है कि किसी जानवाल का नुपसार नहीं हुआ है कि अब है कि अब हमें सूचना मिली थी सूचना पाके में मौका पर पहुंचा हूं और फायर बर्गेडी की गाड़ियां भी आई हुई है कंबलों की दुकान बताइगिया काउड गार्मेट्स के नाम से रुक्मनी देवी आल के सामने जहां तक अंदाजा है कि सौच्ट स्रक्टिक्स वे जैसे में आग लगी है ताकि अभी सपस्ट नहीं है ये कारण वो इसमें जानी नुक्सान तो नहीं हुआ है लेकिन जो समानी के अंदर दुकानी के अंदर समान था वो तकरीबन सारा है जो नस्ट हो चुका है तो आग पे कबू पा लिया गया है ख़वर यमुना नगर से जहां सिबिल अस्पिताल जगाध हरी की आईटी हैक करके जाली जन्म प्रमार पत्र बनाने का मामला सामने आया है जिसमें सीएम ओ के सिबिल सर्जिन डॉक्टर विजे दहिया ने बताया है कि उसको एक जाली जन्म प्रमार पत्र मिला है फिलाल पुलिस ने जाज शुरू कर दी है साथ ही मामले को साइबर क्राइम में दर्श कराये गया है और पुलिस थाना शप्पर के प्रभारी रायसिंग ने कहा है कि इस मामले में गहराई से जाज की जाएगी और जो लोग इसमें दोशी पाए जाएंगे उनके खिलाब से सकत कारवाई की जाएगी हमारे पास एक लैटर आया था हमारे ऑफिस के थुरू काड़ियला पुलिश्यदिक्स के मतन से और ये श्यम मोयमननगर की तब से लैटर जारी हुआ था कि जगातरी की जो जगातरी की नागिका उस्पिटल है उसकी आईडी को अनादिक रूप में प्रियोग करके एक स्यस्य संचालक है उसने मंदीव सिंग वासी बंबोली है उसने एक अमित कुमार पुट्र गुरुबचन लाग गंगा करणी जगातरी का लेले लिए उसका जर्म प्रमान पत्तर जारी किया है उसने एक साइबर क्राइब के तैत जगातरी सरकारी हफस्तार का आईडी को है करके रूटीन हमने जांच करते है क्योंकि फाइल डाउनलोड हो जाती है कि पिछले महिने में कितने यहां से बर्थ सर्टिपेट इशू है तो उसमें एक अधार जो बर्थ सर्टिपेट इशू हुआ था वो चौदा तीन 1902 में की डेट में डेट बर्थ दिखा रखे थ जब कि 92 में जगादरी की में नामदर्ज होते थे तो उससे हमारा जो ऑपरेटर है उसको थोड़ा शक हुआ फिर उसका सीरियल नंबर जब देखा तो सीरियल नंबर भी हमारे नंबर से मैच नहीं काता था तो इस व्यक्ति को इसका पीसे प्रतीत हुआ कि जो बर्थ सर्ट झाल